नमस्ते मैं हूँ देव आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर बहुत वक्त से मुझे कॉमेंट मैसेज या रहे हैं बीट मेकिंग के उपर ड्रम सेक्शन के उपर अर्रेंजमेंट किस तरह से होती है केक स्नेर इसके उपर लेक्चर बनाईए बहुत वक्त से मुझे मौका नहीं मिल रहा था कि मैं इसके उपर लेक्चर बना हूँ आज मेरे पास वक्त है तो मैं बात करने वाला हूँ बीट मेकिंग के उपर लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो सकता है इसलिए पेशेंस के साथ देखेगा बीट मेकिंग सबसे पहली चीज इंपॉर्टेंट क्या है वो है टेंपो अम सबको पता है मैंने यापर कर रखी है 90 बाई डिफॉर्ट आपके सामने आती है 140 कोई भी नमबर ले लिजे 90 नहीं तो चलिए 98 whatever मैं क्या करता हूँ पैटर वन मैंने यापर रखा और मैं एक बे बीट मेरी केक स्नेर मैं अरेंज किस तरह से करूँ मैं मेलेडी बना लेता हूँ या मेलेडी नहीं बनती है चलिए मेरे पास कोई वोकल आते हैं मैं गाना लेकर आता हूँ कोई सिंगर आया मेरे पास वो गाना गाकर चला गया उसकी वोकल मेरे पास है लेकिन मुझे ये कुछ भी मुझे सिर्फ साउंड चाहिए आपको यह बताने के लिए किस तरह से हम अरेंज कर सकते हैं मान लीजिए यही मेरी मेलडी है मैंने इसे लूप बना लिया सबसे आसान तरीका मैं बहुत जल्दी बताऊंगा देखे यह एक सेक्शन दूसरा सेक्शन तीसरा सेक्शन और यह चार जो है बीट मिलाके बनता है एक बार ठीक है मैंने क्या किया पहला छोड़ा दूसरे पर मैंने स्नेर रख दिया सेंटर में फिर एक छोड़ा फिर एक स्नेर रख लिया बहुत सिंपल बहुत ईजी 90% बीर्स जो होंगी वो इस तरह से ही होंगी हम पहली गलती क्या कर देते हैं हम स्नेर आगे पीछे कहीं लगा देते हैं ठीक है वो भी जच्टा है no doubt ठीक है लेकिन easy एक छोड़ा एक लगा एक डबाया एक लगाया बहुत simple अब यह मेरी किक है हमें मालूम ही है सबसे पहले हम यहां क्लिक लगा देंगे देखते हैं क्या क्या चीज़ हम इसके साथ arrange कर सकते हैं ठीक है, एक kick, एक snare, एक kick, एक snare, बहुत basic beat ठीक है, मैं अब देखता हूँ और इसके साथ क्या क्या कर सकता हूँ एक मैंने kick यहाँ लगा दी और एक kick मैंने यहाँ लगा दी और एक यहाँ जिनको भी problem है beat arrange करने में वो इस चलते lecture को रोक कर, pause करके screen shots ले सकते हैं, बाद में देखेंगे line के उपर कहा है practice कर लिजेगा बहुत गानों के अंदर ये beat होती है, enigma होगी और भी बहुत सारे beat वाले तकड़े गाने सुनते हैं उसके अंदर ये basic arrangement यही होती है इसी को मैं आगे पीछे छेड़ूँगा, कुछ on कर दूँगा, off कर दूँगा, देखो अगर मैं यहाँ लगा देता हूँ kick ठीक है, ये हटाया आप देखरें किस तरह से मैं कुछ हटा देता हूँ, कुछ लगा देता हूँ लेकिन overall जो pattern है वो वही एक simple चीज चल रही है, क्या है वो, एक, दो, एक, दो, एक, दो, यहाँ रखा ठीक, अब मैं क्या करता हूँ, हमने कहा, जी मुझे कुछ reggae type beat बनानी है मिर पास गाना आया है, हिंदी या पंजाबी और मुझे जो आटिस है, वो reggae वाली feel मांग रहा है ठीक है, डबल क्लिक, हम क्या करते हैं, ये जो है, इसे मैं यहाँ ले गया center में, चली इसे हटा देते हैं, मैं एक note पर ही रखूँगा, ताकि आपको easily समझ आए अब यह हमने क्या किया था, यहाँ रखा हुआ था, उसके जगा मैंने इस पूरे section के center में रख दिया ये भी center, ये भी center, ये भी center, चली ये chord बना लेते हैं shift, shift, shift ठीक है, तो सबसे पहले रहेगे beat, मैं basic आपको सिरफ idea दे रहा हूँ हर तरह का, कि क्या क्या तरह की अलग-लग beat है, जो market में है और आपके पास, जब client आएंगे, artist आएंगे, या आप खुद का भी music बना रहे हैं, तो कितनी तरह की beats आप बना सकते हैं मैं फिर कह रहा हूँ, patience के साथ दिखिएगा मैंने off रख ही है ठीक, snare कैसे रखेंगे, वो ही simple तरीका एक box छोड़ा, एक रख दिया, फिर एक छोड़ा, एक रख दिया ठीक है, या किक रखी दो किक से भी रिद्म बन गई, यह रटाता हूँ यह भी cool लग रही है, अकेली किक, और हम क्या क्या कर सकते हैं, एक किक यहाँ मैं यहाँ पर जाता हूँ और मैंने लिया hat यह hat मैंने यहाँ रखी, on किया आप देख रहे हैं, यह जो मेरा section है, एक, दो, तीन, चार एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, यह चार, चार में divide है मैं रखे बना रहा हूँ, मुझे कुछ कूल सी चीज़ चाहिए, तो यह चार जो है यह जो मेरा एक दबा है, एक, दो, तीन, चार, अगर इसको मैं छे में divide कर दूँ तो क्या बनता है line, 1 by 6 beat, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, अब यह 6 बन गए है फिर यह 1 by 6 step क्या चीज़ है, मैं वापिस line करता हूँ, यह जो पूरा section है, यह 4 की जगा 6 में divide हो जाए तो उसके लिए मुझे करना है 1 by 6 beat, क्योंकि यहां से यहां तक मेरा एक bar है और यहां से यहां यह जो इतना section मैंने loop बना रखा है, यह मेरी एक beat है, इसे मैंने खोला और सिरफ इतना section जो यह है, सिरफ इसको मैंने select कर लिया है, यहां तक इसको, अभी तो एक है, यहां पर सिरफ एक के लग रहा है, line, 1 by 6 step, वो इतने को ही 6 के अंदर divide कर देगा line, simple, ठीक है, जिनको समझ नहीं आया है, back करके देखेगा, 1 by 6 beat, 1 by 6 step, step और beat में क्या difference है, बहुत ही easy चीज़ है वापिस मैं जाता हूँ, loop पर, हमने यहां पर कर दिया था, 1 by 6 beat, 1, 1, यह और यह, मैंने यू रखा है, हम यू भी रख सकते थे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, बट मैंने दूसरा और पांचवाँ खाली छोड़ा, देखते हैं इससे क्या बनता है, फोन मैं कर लेता हूँ, silent मुझे, एक मिनट दो, एक मिनट यह, ठीक है, इसका volume थोड़ सकी है, कम, डबल क्लिक, यहां कोई और snare लेते हैं, बंद किया, snare में गए, nice, अब, यह जो मेरा pattern है, आपको पता है, यह reggae feel का है, फिर एक beat आती है, moon button, हम आजकल आजकल सुन रहे हैं, यह word, उसमें मैं beat कैसे रखूँगा, उपर वाली feel मेरी reggae ही होगी, नीचे में क्या करूँगा, एक kick, यहां, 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 बहुत simple, ठीक, अब जो मेरी snare है, जो मैं कहा रहा है, center में, वापिस से करते है, line, एक पीछे, और, दो आगे, एक पीछे, दो आगे, screenshot ले लीजिए, photo खीच लीजिए, बाद में यह लग-लग, जितनी मैं pattern बता रहा हूँ, सबकी practice कीजिएगा, मैं on करता हूँ, देखते हैं क्या बनता है, कितनी cool vibe दे रहा है, और अगर मैं यही वाली hat pattern से लगाता हूँ, on करता हूँ, kick के उपर जो मेरी hat थी, वो मैं हटा देता हूँ, सिरफ kick के उपर वाली, सुनते हैं, इसी को और मैं variation कैसे दे सकता हूँ, देखिएगा, यह मैंने snare ली, और एक यहां रख दी, nice, cool थी न, चलिए वापीस इसको हटाते हैं, यह मैं अलग लगतरा की जो बता रहा हूँ, आप किसी भी पंजाबी गाने वगरा, जैसे मैं साथ-साथ, जो भी मेरे मन में आ रहे हैं, आप देख भी रहे हैं, मैं साथ-साथ गुन-गुना रहा हूँ, और भी आप बहुत सारे गाने देखेंगे, जो इसके उपर आप गुन-गुना के देखेंगे, अलग-लग तरह की beat होंगी, जितनी भी यह market में 6-7-8 त देता हूँ, अब मुझे चाहिए एक party, कोई party वाला song, सबसे पहली चीज, हम सब को मालूमी है, party song जो होते हैं, वो 125-128 BPM के round होते हैं, 98 को मैं ले गया, 128, अब इसका कोई hard and fast rule नहीं है, यह क्यों है, यह आप कह सकते हैं, world standard ही बन गया, house music हो गया, कोई और इस तरह के जित आते हैं, जिसमें dubstep हो गया, trap हो गया, psychedelic हो गया, big house हो गया, बहुत सारी और, big room, बहुत सारी चीज़े उसके अंदर आती है, so party song के लिए हमने क्या करना है, simple कोई yo-yo honey sing type, हम music बनाएंगे कैसे, एक, दो, तीन, चार, ठीक है, party your night, we do party your night, na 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 na, hat और सिर्ण का क्या करेंगे, एक रखी, एक छोड़ी, एक रखी, okay, hat लिया, लो जी, एक और भी स्तरा गाना था, party getting hot, तो इस तरा की beat, मेरे party song के अंदर आ गई, इसमें में और variation क्या कर सकता हूँ, मैं hat के साथ खेल लोग, कुछ off कर लिया, कुछ on कर लिया, ठीक, इसी के अंदर मैं क्या करूँगा, मैंने इसे किया, बंद, मैं यहां गया, और मैंने दिखा, मेरी hat ये रही, pattern मैंने किया change, right click, piano roll, C5 के उपर मेरी original sound आएगी, जो भी मैं sample, external या internal, कोई भी sample मैं drag and drop करके अंदर लेके आऊँगा, वो piano roll पे C5 पे original sound देगी, सिरफ FS studio में ही नहीं, worldwide, कोई भी synthesizer खरीते हैं, कोई भी midi board खरीते हैं, C5 के उपर उसको original sound है, उपर नीचे उसकी पिछे लेगी, ठीक, यहां रख दिया, बाहर आते हैं, ठीक है, यह hat हमने यहां से फिलहाल हटा दी है, और यहां रखते हैं, एक यहां पिछे, एक और चीज़, बहुत लोगों को यह लगता है, कि जब मैं बाहर वो sound रखता हू कोई भी, बाहर वो अच्छी quality देता है, देखिए, लेकिन जब मैं उसे piano roll में अंदर ले जाता हूँ, तो उसकी quality गिर जाती है, ऐसा नहीं है, by default 70-80% उसकी velocity हो रखे होती है, अगर आप उसे full कर देंगे, तो exactly same quality आएगी, किदर गया, चली जहां भी था, यह रहा, ठीक, exactly same volume, so इस confusion में भी ना रहें, कि piano roll के अंदर मैं कोई चीज़ लेके जाऊँगा, तो उसकी quality गिर जाएगी, नहीं, उसकी velocity वहाँ पर कम होती है, आप बढ़ा सकते हैं, 1, 2, 3, आएए कुछ बनाते हैं, simple यह रखा, यहां रखते हैं इसको, control इसे किया, select, alt, u, u for ultimate, मैंने alt, u जैसी प्रेस किया, मेरे सामने आ गया है chopper, यह है मेरा time multiplicator, मैं इसे जैसे ही घुमाऊंगा, आप देखेंगे, दो में divide हो गया, चार में divide हो गया, आठ में divide हो गया, मैंने इसे कर दिया है, चार, accept, इसको भी कर देते हैं, यहां, या फिर इसे हटाया, simple से select किया, shift, और यहां, ओके, थोड़ा उपर नीचे करते हैं, सुर्थ सभाल के, यहां पर मैं velocities के साथ तो खेल ही सकता हूँ, यह जो खाली जगा है, control के नीचे grey, मैंने किया right click, और यहां मैं गया note pan, यह सब बिल्कुर center में चल रहे हैं, right, एक मैं side में रख लेता हूँ, जब मैं इसे ऊपर लेके जा रहा हूँ, यहां hint panel में आप देखेंगे, मैं जैसे ऐसे ऊपर ले जा रहा हूँ, बता रहा है, 41% right, 59% left, 70% right, यह इतने percent left, right, left, right, left, कहीं भी मैं कुछ भी कर सकता हूँ, headphone लगा के सुनेगा, जब आप यह खुद बनाएंगे, मुझे मालूम नहीं है, कि मेरा जो यह lecture है, हो सकता है, mono में render करे वीडियो वाला जो मेरा software होगा, अगर तो stereo में कर दिया तो बढ़िया है, तब आप यह सुन पाएंगे, तो खुद करके देखेगा, बहुत अच्छा लगेगा, लेफ्ट रेट लेफ्ट रेट पैनिंग हो रही होगी, सिरफ हैट्स की, जब आप यह लेफ्ट रेट वाली पैनिंग कर लें, याद रखें, बहार आने से पहले एक बार इस पे क्लिक कर लें, so that आप आगे कोई भी गाने का कुछ भी बनाएंगे, वो सेंटर प रखा था, क्यूंकि जब आप यह चीज बना रहे हैं, मालीजे लास्ट आप ने यहां सिलेक्ट किया नोट, लगाते टाइम, उसके बाद बाहर आ गए, पैटरन 6, 7, 84, 96, आप आगे बढ़ते गए, और सारे का सारा गाना लेफ्ट या राइट साइड पर बन रहा है, आप चलिए हम आते हैं बाहर, ओके, अब मैं चाहता हूँ, यहां पर मैं एक फिल भी दूँ, फिल जिसे तोड़ा कह देते हैं, या कोई बीट आने से पहले, तो हम उसमें क्या करते हैं, मैं इसे सिलेक्ट किया, मैं थोड़ा से-से आगे ले जाता हूँ, और इसे यहां रखते कोई melody बनाते है ठीक तो मैंने याप पर एक pattern नया लिया यहां रखा double click यह जगा आ गई है वापिस मैं यहां जाता हूँ मैं गया पैक्स में कोई भी एक sound ले लेते हैं जली percussion से लेते हैं tom लेते हैं very nice उठाया drag and drop इस खाली जगा पर ठीक है right click piano roll यहां रखते हैं इसको अब मुझे क्या चाहिए ग्रेट अगर के यहां से नहीं हो रहा है तो यह वाले बटन से भी हो जाएगा जो यह magnet बना हुआ है। ठीक snap to grid इसे पकड़ा मैंने पीछे किया सुनते हैं क्या बने ये चीज और कुछ करते हैं इसका सिलेक्ट आल्ट यू चार में डिवाइड बाइड डिफॉल्ट आ गया अब मुझे कच ये ठीक है ये सिलेक्ट पकड़ा इसकी जगा ये लगा दिया क्या चीज ये था तो मुझे कैसे जल्दी से हो रहा है जो मैं मन में बोलता हूँ उसी वक्त वो सामने कैसे बन जाता है बहुत सालों की दिन रात की प्रैक्टिस मुझे याद है मैं शुरुवाती दिनों में 18 18 19 19 20 20 गंटे इन फैक्ट 24 गंटे टप जाते थे मैं बैठा रहता था और मेरे घर वाले खाना रखके जाते थे वो मुझे सुबह आके जब वो प्लेट उठाने आते थे उन्हें तब पता लगता था रहे वो सोया भी नहीं और रात का खाना भी मिस करके बैठा है और मुझे भी नहीं पता होता था कब वो मेरे पीछे खाना रख गए क्योंकि मुझे इसी में इतनी फील आती रहती थी मैं बैठा था इसी चीज ने मेरी जॉब भी चुडवा दी बस मेरे को इसी में फील आने लगी तो आपने सारा दिन बस ये lines आप जो बोलें चाहे melody बना रहे हैं चाहे beat बना रहे हैं कोई arrangement आपको दूर से lines की इतनी आदत पड़ जाए कि आपका भाग के एकदम हाथ वहाँ जाए mouse जाए और टक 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 करके जो भी आपको बनाना है exactly within fraction of seconds वो चीज़ वहाँ पर arrange हो जा अब मैंने ये करा बंद कोई नई तरह की beat लेकर आते हैं ये भी बंद करते हैं चलिए इसको मैंने ctrl A delete एक hat यहाँ पर हमने रख ली है c5 पे center में है ये मैं ना हिला दू इसलिए वापिस मैंने right click velocity वाली चीज़ कर ली है ये यहाँ पड़ी हुई है अब मैं कुछ कम करता हूँ कई भी by default चलिए 98, 100 कुछ भी कर लो कोई नहीं इतना की beat बनाते हैं जो होगी trap kind of beat trap beat में क्या important है हम सबको पता है kick में जाएंगे 808 808 क्या चीज़ है Roland की drum machine जो बहुत साल पहले 20 साल से भी उपर हो गए होगे जादे ही हो गए होंगे drum machine थी midi keyboard type जिसे अलग-लग machines आती है जो आपने मेरी stories में देखा होगा मेरे पास भी इस तरह की drum machine होती है उसके अंदर अलग-लग drum sets होते हैं जिसमें एक था 808 उसकी जो kick थी वो sub kick sub bass low frequency धुम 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 वो hip hop songs में बहुत use होने लगी जिनको हम old school भी बोल देते हैं तो वो बड़ी famous हो गई कि हाँ वो बड़ी thump देती थी और गाड़ी में भी और woofer में करके बचती थी तो उसक का नाम ही रख दिया कि कहीं भी sub kick होगी उसका नाम 808 रखतेंगे नहीं तो 808 का कोई खास नहीं है 808 it's not oh it's zero बट बोलने में चलो 808 cool लगता है तो वहां से ये नाम पड़ा उस drum machine की वज़ा से क्योंकि वैसी एक धुम करती हुई sub kick उसके अंदर थी आए सुनते हैं अब म मन में सोचता हूँ कि मैं क्या बनाना चाहता हूँ ओके यहां रखा यहां आ गया कैसे वही प्रैक्टिस बहुत सालों की दूर से याद है यहां रखा है & और इसको मैं off करता हूँ पहले चीज़ क्या बताई थी 90% beats में वो ही center center पर snare या कुछ आएगा या तो मैं ये लेख सकता हूँ snare 808 snare ये बहुत common चलते हैं आपने सुने होंगे या फिर और क्या चलता है snap चुटकी कहां से मिलेगी निचे गए legacy, click किया, drums, hip hop और यहां पर है snap पहला box छोड़ा, दूसरे के पहले पर रख दिया, फिर एक box छोड़ा, रख दिया फिर एक box छोड़ा, यहां रख दिया, फिर एक box छोड़ा, यहां रख दिया simple, हमेशा center center में वो आती जा रही है, right मुझे beat कैसी चाहिए थी, dum, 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 okay यह बंद करते हैं, यह पीछे, यह यहां आया, लीजे, आपकी beat है, ready आपकी rap beat ready, trap beat ready, trap beat के उपर आप rap करते जाएंगे, hip hop वाली feel आनी शुरू हो जाएगी और मैं इसके अंदर क्या changes दे सकता हूँ, आएए देखते हैं तकद, तकद, एक दो तिन, मैंने का एक दो तिन, कहां, यहां पर, line, one by six beat मैंने तो कहा था, एक दो तीन, फिर मैंने one by six क्यों ली, क्योंकि मैंने half काटा है, तो एक दो तीन वही होगा याद हो जाता है, यह पकड़ा, यहां रखा, इसको कर दिया पीछे, एक दो तीन, उपर तुम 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 एक दो तिन, एक दो तिन, ओ, लाइन नही, one by three beat Zoom, पुरा यहां पकड़ा, अब मैंने का था तुम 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 मैंने तो कर दिन, यहां तो सेम ही चीज चल रही है, तो हम क्या करेंगे, वो ही simple pattern किया change और यहां किया all कहा है मेरी 8-8 यह रही मेरी 8-8 right click piano roll C5 पे original sound रख दी है जी velocity full बाहर आ गए low ठीक इसे करते हैं बंद अब मैं piano roll के अंदर क्यों बना रहा हूँ so that मैं वाँ पे dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum right आए लगाते हैं line आएगी sorry line one by six burnt line वापिस एक दो, तिन, एक दो, तिन, एक दो, तिन, one by three, unit पहले ये रखते हैं, बाद में change करेंगे, ठीक है, exactly, जहां जहां हों हमने ऊपर रखता, वहीं पर आप देख रहे हैं, वहीं वहीं चीजे लगी हुई है, ठीक है, पहले यही सुनते हैं, क्या बना है अब मैंने क्या किया राइट, कूल चीज़ बन गई और कूल क्या हो सकता है सब कुछ सिलेक्ट, डिलीट यहां रखा और कोई अच्छी एट वाली लंबी किक ले लेते है बंद किया ड्रम्स, किक्स नाइस रेगे ड्रॉप अंदर आ गई सी फाई पे रख दिया है बहुत बढ़िया, नीचे किया थोड़ा अब जब मैं यहां पर किक रखता हूं देखिए तो जब एक की कभी खतम ही नहीं है तब दूसरी शुरू हो गई अभी वो भी चल रही है तीसरी का ट्रांसियन्ट आ गया चौथे का ट्रांसियन्ट आ गया तो शोर मच जाएगा आप देखेंगे अब देखेंगे वो खर होना शुरू हो गया इस खर को बचने के लिए क्या करेंगे हम राइट क्लिक यहां जाएंगे कट इटसेल्फ जब मैं कट इटसेल्फ कर दूँगा तो वो चीज क्या करती है जहां पर मैंने वो रोका जहां मेरी अगली टेक करके आई वो पिछले क इसको लाइन के हिसाब से बिल्कुल परफेक्टली काट लेता हूं इसके मैं लाइन इसे किया यहां इसको भी कर दिया यहां इसको भी यहां ठीक यहां पर हमारे पास एक ट्राइंगल बना हुआ है जो है मेरा स्लाइड नोट इस पर मैंने क्लिक किया यह पिछ उपर नीचे करने के काम आता है कैसे C5 पे मेरी किक चल रही है मैंने का C5 से जाए B तक और बड़ी जल्दी आ जाए मैं से थोड़ा लेट कर रहा हूँ ताकि वो ट्रैवल में टाइम ले ठीक है यहां पर मैंने पेटर्न लिया डबल क्लिक और यहां मैं ले लेता हूँ हामलेस ले लेते हैं स्लाइड नोट हटा देंगे आए सुनते हैं क्या बना तो स्लाइड करती हुए 808 वगेरा इस तरह से बनती हैं बैने बड़ा बेसिक लिया था बैने तो कोई भी किक उठाई अंदर लगाई लेकिन जब हम प्रॉपर साउंड डिजाइन सीख रहे होते हैं किस तरह से हम अपनी सब बनाएंगे और देंगे और देंगे और देंग प्रॉपर अच्छा उसे डिजाइन करते जाएंगे उसके अंदर और एंहेंसर लगाते जाएंगे हर्मानिकली एक्साइट करते जाएंगे एक्यू कंप्रेशन बहुत सारी और भी चीजे उसके अंदर लगेंगे तो और भी भरके वो चीज आती है नाइस, कूल, एंड सिंपल फिर हम बात करते हैं किसी और जाउनर की चलिए डब स्टेप डब स्टेप की क्या होती है बाइ डिफॉल्ट तो 140 ही है दुनिया में लेकिन हम थोड़ा आगे पीछे वगरा भी कर सकते हैं चलिए मैं इसको सब को रिमूव करता हूँ एसी किक चाहिए जो बिल्कुल पंची हो लेकिन उसका रिलीज बहुत छोटा हो मैं आपर वापिस यहां जाते हैं और यह किक सुन नाइस इसकी आउट मैंने डबल क्लिक किया यह इसकी सेटिंग्स कुल गई इसकी आउट मैंने थोड़ी और बंद कर दी बिल्कुल नाइस छोटी सी मेरी किक बन गई है और मुझे एक स्नेर चाहिए ऐसा स्नेर जिसकी जो टेल होगी वो छोटी चाहिए हाँ ऐसी टक लेकिन असरफ पंच नहीं है यह वाली नहीए ठिश फिश इसकी टेल नंबी है मुझे छोटी चाहिए, उसका reason क्या है वह हम भी आपको बताऊंगा ये भी नई नई नाइस, ये हो जकती है ये भी अच्छी है ये ठीक है लेकिन ये clap वाली sound जादा है चलिए ये ये ठीक है इसकी भी out थोड़ी बंद थोड़ी खोल देते हैं, नाइस metronome तो simple पहले मैं क्या बनाऊंगा वो ही snare center में center में कितना easy अब ये जो बीच में जो gap है इनके अंदर में dub base वगरा भरूँगा आप देखते हैं इस तरह के ही dubstep होते हैं जो मेरे आप सर्च करेंगे बॉलिवूड dubstep, pinch and punch उस पर बहुत सारे मेरे बनाए हुए dubstep आएंगे सुनी शैटी, नाना पाटेगर dubstep, करन रजून dubstep और भी इस तरह के काफी सारे मैंने कोई 4-5 साल पहले बनाए थी, जो काफी viral वगरा उस वक्त हुए भी थे तो उसके अंदर भी आप देखेंगे बहुत सारी melodies, dialogues, funny elements होंगे लेकिन जो main होगा उसमें एक ठक करके kick, ठक करके snare, so that मैं उसके बीच में कोई चीज़ add कर सको और इसके अंदर में क्या कर सकता हूँ, dhom, tak, dhom, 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 tak, ok और क्या हो सकता है, dhom, tak, dhom, dhom, tak, dhom, dhom इंट्रो के लिए मैं यहां गया डबल क्लिक हमारे पास क्या चीज़ थी हामलेस था चलिए राइट क्लिक प्यानो रूल बेसिक कोड आल्ट ए यहां गये डबल क्लिक प्लक और छोटी डिके थोड़ा और कम थोड़ा सा पीछे इसको यहां गये इदर रखा और मैं ले लिए GMS बाइड डिफॉल जो भी साउंड आई है राइट क्लिक प्यानो रूल टीक इसे पकला इसे किसी नमबर में ले गए एक किस नमबर यहाँ पर मैं गया मैंने ले लिया पीक कंट्रोलर फ्रूटी पीक कंट्रोलर ओके इसकी जो वॉल्म नॉब है या किसी भी और चीज़ को मैं छेट सकता हूँ फिलाल मैं इसे करूँ का लोव फ्रिक्वेंसी ओसिलेशन यह जो मैं करने वाला हूँ इसको ज्यादा डीप में मत सोचेगा कि यह क्या चीज़ होगी मैं सिर्फ आपको डब स्टेप के एक आइडिया देने के लिए कर रहा हूँ थोड़ा जल्दी राइट क्लिक लिंक टू कंट्रोलर यहां गए मैंने स्कुर दिया एक एक्सेप्ट वालिम फोल और स्पीड कर दी है वान यह देख रहे है लोव फ्रिक्वेंसी ओसिलेशन स्पीड तू तो इस तरह से मैं सिर्फ आपको एक आइडिया दिखा रहा हूँ कि basic dubstep की beat यह है तो आपको क्या करना है इस तरह की बहुत सारे गाने आपके पास आते हैं आपको main दिक्कत क्या होती है मैं beat नहीं बना पाता हूँ beat में मुझे दिक्कत है beat में arrangement में दिक्कत है बहुत simple चीज़ है यह मेरी kick है यह मेरी snare है मैंने कहीं भी random 113 number ठीक है बंद कर दिया यह on किया simple यह चीज़ melody बहुत असान है snare center में center में simple यहाँ थोड़ा दूर ले गया मैं center यहाँ ठीक है कितना simple था जो मैंने मन में सोचा exactly उसी time बन भी गया क्यों मुझे lines यहाथ है आप जब कोई एक tutorial कोई एक video या किसी के पास जाके सीखने भी जा रहे हैं कोई एक दो घंटा आपने वहाँ बैटके सीखा उसके बाद यह इदर उदर और वीडियो मत देखिए आपने आज कोई एक technique सीखी है बैटके practice कीजिए दिन राद दिन राद दिन राद यह मत करिए कि मुझे 10 दिन हो गया है मुझे 20 दिन हो गया है मुझे एक महीना हो गया है कुछ बननी रहा है लोगों ने सालों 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 बैटके practice की है जब मैं job करता था उस दोरान भी बहुत practice थी मेरी बहुत सादा practice मैं बता भी नहीं सकता कितने घंटे मैंने लगातार अपनी नींदें खराब करके मैंने practice किया और उसका फाइदा मुझे यह हुआ है आज को पर कुछ बना के देखते हैं ठीक है नमबर चीन यहां गए डबल क्लिक ओके आढुर सादा दो थी ऱहां टारखा करते हैं ढहित प्राफ का वारा टवेस भाप घदा मैंने जासा नादा बहीं फ्टार खरा देखता यह पर देखता हैं ठीक है मैंने क्या सोचा था यह तो बड़ी सिंपल है एक दो एक दो उसके बाद यह जो मैं फील ले रहा हूँ ठीक है है LA, यह रख दि यह 1 by 6 है, ठीक है इसे मैंने खोला, यह रखा एक छोड दिया, एक रखा, एक छोड दिया यह रख दिया, बहुत सिंपल लाइन्स जयाद हो जाने चाहिए, शेफ्ट आगे ले गए शेफ्ट, आगे ले गए शिफ्ट आगे लेगे कितना सिंपल है तो यह लगलग तरह कि जो पैटर्न है केक स्नेर पैटर्न इसकी प्रैक्टिस कीजिए चाहे पार्टी सौंग हो गया, चाहे डप स्ट्रेप हो गया कुछ भी तरह गयोगे, यही पैटर्न है इसके लावा कोई भी बीट पैटर्न नहीं है इस क्लास के अंदर, इस मास्टर क्लास के अंदर जितने भी मैंने बीट पैटर्न आपको बताए है इससे बार आप देखेंगे, कोई वीरलाई होगा वो फिर अलग अलग ताल के उपर आजाता है यहां गये, मैं गया जर्नल सेटिंग्स में, नहीं मैं गया प्रोजेक्ट सेटिंग्स में, नुमेरेटर 4x4 है इसके गार मैं कर दूँ, 3 बटा 8 कर देता हूँ, यह आपको कन्फ्यूस कर देगा इसलिए मैं इसको जानबूच के, यहां कवर नहीं कर रहा हूँ, 4x4 पे यह आपको बताया है, बेसिक चीज क्या, मैं आपको समझाना चाहूँगा कि इस तरह की बहुत सारे इम बीट सुनते हैं अभी मैं एक दो दिन पहली अपने एक स्टूडेंट को बता रहा था, वो कौँ सा गान था, नशत्तर गिलपाजी का तो यह उस तरह की numerator divided by denominator के उपर आएगा लेकिन 99.9% जो बाकी दुनिया में बीट्स हैं वो यही हैं, जो मैंने आपको यह बताई है और यही आपको रोटी देंगी यही है जिसकी practice चाहिए चाहिए आप rapper हैं, आप rap song बना रहे हैं आप party song बना रहे हैं, आप कोई भी सीदू मुसे वाला करू नोजला, आजकल जो vibe यह, hip hop, old school यह vibe आ रखी है, इस तरह की beats यही रित्म है, ठीक है तो practice करते रहे हैं, lines को याद कर लीजे, दिन रात इतनी practice कीजे कि जो आपने मन में सोचा है, सामने एक जटके में वो उतरना शुरू हो जाए, right यह मेरा soundcloud है soundcloud.com slash dev next level मुझे यहाँ पर ज़रूर फॉलो कीजे मेरे गाने वगएरा, और भी sounds पुरानी, काफी साल पुरानी beats वगएरा भी मैंने यहाँ पर share कर रखी है आप देख सकते हैं, chain smoker, तितली जार देव, सुनो मेरी बात, मेरा rap song है सिदु मुसे वाले पाजी का जो मैंने बनाया था, hate, kana, वो है बहुत सारी और audios हैं, आप यहाँ पर सुन सकते हैं मेरा instagram है, instagram.com slash devnextlevel मेरी जातर updates यहीं पर आते हैं तो जरूर इसको follow कीजिए यह मेरा youtube है, youtube.com slash devnextlevel, please, please इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इसके उपर मैं 2 minutes tutorial की बहुत सारी series भी है बहुत सारे lectures आ रहे हैं, 2 minutes tutorial वाली series इसके उपर चल रही है, और भी मेरी बहुत सारी videos इसके उपर आती रहती हैं, और यह मेरा facebook है, facebook.com slash devnextlevel इसे भी जरूर लाइक कीजिए, तो मिलते हैं किसी ओ लेक्चर में, तब तक के लिए देव, signing out, नमस्ते झाली झाली झाली